नमस्कार, कैसे हैं? नमस्कार, मैं हूं Rakesh, आप लोग के सामने स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि अब एक महीना आप जम के जितनी ताकत आपके अंदर होगी उतनी ताकत से आप पढ़ लेंगे। कुछ चीज़ें फटाफट फटाफट मैं अपने कुछ पुराने अनुभव पे आपको ज़रूर बताने की कोशिश करूंगा, जो कि आपकी इस आखिरी एक महीने के लिए आपको वाकई में मजबूत कर देंगे और कॉन्फिडेंस से भर देंगे। देखिए, एक चीज़ प्लीज़ ध्यान रखिएगा, अभी अच्छा आज आज हम लोग EVS के जो छः टॉपिक है उसको कंटेंट को वाइज, मतलब पूरा जो एनसीईआरटी दी हुई है ना इनकी कंटेंट वाले, उससे पूरा स्क्रॉल करके पूरा फिल्टर करके कि क्या क्या आपको इसमें पढ़ना है वो कर लेंगे। हमने दो टॉपिक अच्छे से इसमें पढ़े हैं अभी क्वेश्चंस के माध्यम से। ये छः के छः टॉपिक में से हम कम से कम ना कम से कम से ग्यारह सौ से बारह सौ क्वेश्चन मैं करा दूंगा, जिससे लगभग आप लोगों को <coughs> सीधे सीधे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे इसमें EVS में, प्लस पैडागोजी के और जीएस करंट अफेयर। इन तीन टॉपिक के ऊपर हम लोग जोरदार तरीके से मेहनत करने की कोशिश करेंगे। कंप्यूटर की पीडीएफ दे देंगे, कंप्यूटर के पीडीएफ से आपका काम चल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। अब इस ये एनसीईआरटी है बेसिकली, जिसमें कि पूरा ये सिलेबस दिया हुआ है पैंतालीस पेज की, ठीक है। ये मैं मैंने शायद आपको ग्रुप में भेज भी रखी है, और इसमें इससे पूरा फिल्टर करके ना अभी मैंने पूरा एक फ्लो फ्लो CONTENT CHART बना लिया कि हाँ क्या क्या इसमें चीज़ें रहेंगी, तीसरी से पाँचवीं तक जो भी जो भी सिलेबस है वही इसमें दिया हुआ है, है ना। अभी मैं तीन चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कस करूँगा, थोड़ा सा इसमें देखते हैं, है ना। वही टॉपिक है फैमिली, फ्रेंड्स, है ना। फिर आपका इसमें आपका आ गया food, water, things we do, shelter, है ना, ट्रैवल, यही वाले। तो इसमें पूरा अच्छे से किया हुआ है और इसको हम लोग अपने एग्जाम के ओरिएंटेशन में कैसे यूज़ करेंगे वो देखेंगे। इससे पहले मैं दो तीन बातें बता दूं। एग्जाम की डेट आ गई है तो धन्यवाद मनाइए कि एग्जाम की डेट आ गई है। वर्तमान समय में जब परीक्षाएं कई कई सालों तक लटक जाती हैं, झारखंड पीसीएस का 2005 का रिजल्ट 18 साल बाद आया है। ऐसे दिनों में आपकी कोई संस्था अगर तीन महीने में परीक्षा ले रही है, नोटिफिकेशन से लेकर परीक्षा में अगर तीन महीने का ही गैप हो रहा है तो बहुत लकी हैं आप। लेकिन KVS का रिकॉर्ड हमेशा से बहुत इस मामले में शानदार रहा है, लगभग हर साल तेरह में, सोलह में, अट्ठारह में और अब ये बाईस तेईस में भी, ठीक है। तो आप सभी लोग को पहले तो शुभकामनाएं। उसके लिए अब मैं बता दूं, दो से ढाई महीना बहुत होता है, ये आखिरी का एक महीना आपके लिए बहुत है। अगर आप लोगों ने अभी भी थोड़ा सा आप लोगों की पहले की स्कूलिंग और अपने क्लासेस थोड़ी सिंसियर पहले से पढ़ी हैं तो एक महीना में भी आप काम खत्म कर देंगे, कुछ भी नहीं है, आराम से सिलेक्शन निकलेगा आपका, ठीक है। बहुत सारे पॉजिटिव्स आपके पास है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, बहुत बहुत मैक्सिमम एग्जाम्स जो हैं वो एक दिन में लगभग हो जाएंगे। पीआरटी में भी एग्जाम एक हफ्ते के अंदर होंगे, तो नॉर्मलाइजेशन बहुत बहुत बड़े लेवल पे नहीं होगा, ठीक है। बहुत सी चीज़ें मतलब स्ट्रेट हैं, सिलेबस बहुत डिफाइंड है, बहुत अच्छे से उसको करना है। तीन चार चीज़ें अब आपको ध्यान देनी है, सीरियसली बता रहा हूँ मैं, कुछ ऐसे अनुभव के ऊपर बता रहा हूँ कि जो कि आपको निश्चित रूप से फ़ायदा देगा। पीसीएस तक के एग्जाम दिए हैं मैंने, इसमें क्या क्या फैक्टर काम करते हैं। आपका पचास परसेंट सिलेक्शन ना आपका आत्मविश्वास कराएगा।
आपका कॉन्फिडेंस, जिसे कि चोट पहुँचाने की कोशिश करेंगे वो लोग, वो लोग जो आपके लेवल पे नहीं हैं, आपके नीचे हैं और वो डर रहे हैं कि कहीं आपका सिलेक्शन ना हो जाए, वो आपको डराएँगे, अरे ये नहीं होता, वो नहीं होता, ये नहीं पढ़ना, वो नहीं पढ़ना। प्लीज़ इन ऐसे लोगों से बचिए। पचास परसेंट काम आपका हो गया। दूसरी चीज़, आपको बहुत कन्फ्यूज़न हो रही है, बहुत सारे आपको लग रहा है कि मुझे कुछ नहीं आ रहा है, जहाँ क्वेश्चन आपको डाउट्स बहुत रेज रेज हो रहे हैं, तो thank you बोलिए अपने प्रिपरेशन को कि हाँ बहुत अच्छी बात है कि आपको डाउट रेज हो रहे हैं। डाउट उसी के रेज हो रहे हैं जिसकी प्रिपरेशन बढ़िया से चल रही है, है ना। No study no confusion, more study more confusion, less study less confusion, simple सी बात है। तो इससे बिल्कुल घबराने वाली बात नहीं है। अपनी दिनचर्या में सुधार करना है। दिनचर्या क्या, अब घंटों के हिसाब से नहीं पढ़ना है, टॉपिक के हिसाब से पढ़ना है। मेरे भी एक बच्चे से बात हो रही थी, उसने यही बताया मैंने, अभी आपको ना डेली बेसिस में आपको ना अपने टारगेट बनाने पड़ेंगे। कल क्या पढ़ना, आज रात को सेट कर लीजिए कि मुझे इस सब्जेक्ट में ये, इस एक दिन में दो से तीन विषय जरूर पढ़िए, ठीक। जिनकी वेटेज कम है उन्हें लास्ट में पढ़ना है और बड़े विषयों को पहले पढ़ना है और उसमें उनको ख़त्म करना है आपको। अब वो आप छः घंटे में ख़त्म कर दीजिए उस टारगेट को, आठ घंटे में ख़त्म कर दीजिए, पंद्रह घंटे में कर दीजिए, अट्ठारह घंटे में कर दीजिए, जितने घंटे में करो सर, वो करके ही सोना है आपको। टारगेट ये है। तो घंटों में बांध के प्रिपरेशन नहीं करनी है, टारगेट रियलिस्टिक सेट करने हैं, अचीवेबल सेट करने हैं। लेकिन अब आपने आज जो पढ़ लिया वो कल जब आप प्रिपरेशन आगे पढ़ना शुरू करेंगे तो पहले आज वाला रिवाइज ज़रूर करेंगे। प्लीज़ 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 रिवाइज ज़रूर करिएगा। और जब आप रिवाइज करें तो हम सबके पास स्मार्टफोन होता है, कान में लीड लगा के और वॉइस अपनी रिकॉर्ड करना रिवीजन में। जब कुछ पढ़ रहे हो आपको या अपने को सुनाना, रिवीजन इसी प्रकार की है कि दोबारा किताब नहीं पढ़नी, अपने को सुनाना, ये टॉपिक था इसको ऐसे, वो जो आप ऑडियो रिकॉर्ड करोगे ना वो आपके बहुत फाड़ू रिवीजन की ना टिप्स बन जाएंगे। जो आप सोते समय टाइम वेस्ट कर रहे हैं, लेट रहे हैं, तो भी आप सुन लोगे कि अच्छा मैंने ये रिवाइज किया था, ऐसे ऐसे किया था, यूँ रिकॉल होगा, यूँ रिकॉल होगा, मज़ा तब आएगा आपको, ठीक है। जिन टॉपिक्स को आपने आज पढ़ना है ये इंश्योर करें कि उन टॉपिक्स के ऊपर सौ से दो सौ क्वेश्चन जरूर करने हैं आज आपको, और वो आपके उसी टाइम टेबल के अंतर्गत ही करना है आपको। आपको अगर आप जितनी देर पढ़ रहे हैं उसमें से मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट टाइम आपको क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने में लगाने हैं, और जो नेगेटिव क्वेश्चन, जो आपके क्वेश्चन गलत हैं उनका रीज़न खोजना है, खेल तब होगा वहाँ पे, ठीक है। खुद से आपको कॉम्पिट, खुद के रिकॉर्ड्स तोड़ने हैं आपको। आप चार दिन ये कर दीजिए, पांचवें दिन आप ना एक फुट ऊपर चलेंगे खुशी के मारे, मतलब मेरे पैर ज़मीन पे नहीं पड़ रहे। एक्चुअली वो सिचुएशन होती है जब आप अपने किए हुए चीज़ों को अचीव करते हैं, मज़ा तब आएगा। जो लोग बड़ी बड़ी बातें करें या जो लोग ऐसे करें ऐसे वो नहीं होता वैसे करना पड़ता है, KVS के लिए, PRT के लिए, किसी भी बड़ी परीक्षा के लिए, किसी नॉर्मल तरीके से अगर आप रहेंगे, बहुत साधारण बने रहने में सिलेक्शन ईजिली हो जाता है, है ना। ये यूट्यूब, ये मटेरियल, ये पीडीएफ आ जाएंगे ना दो तीन साल चार साल पहले, उससे पहले क्या लोगों के सिलेक्शन नहीं होते थे, ऐसे ही सिलेक्शन होते रहे हैं, आज भी ऐसे सिलेक्शन होंगे। टॉपर जब निकलेगा ना अचानक से, वो आपकी जान पहचानों में उन लोगों में से बिल्कुल नहीं होगा जो आपको रोज़ बुली कर रहे हैं या जो रोज़ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को मिलते होंगे, अपने बातें करते होंगे आप उनसे।
वो दिखेंगे नहीं, उनकी आईडीज़ बंद हो जाएंगी। सही बता रहा हूँ मैं आपको। इन सब चीज़ों से दूर रहिए। खाने में विशेष रूप से ध्यान दीजिए, प्रोटीन को ज़रूर यूज़ करिए, फ्रूट्स वेजिटेबल्स को ज़्यादा यूज़ करिए, ऑयली खाने को थोड़ा सा अवॉइड करिएगा। रात को दूध पी के सोने की आदत थोड़ा कम कर दीजिएगा, नींद बहुत जल्दी आती है। कोशिश करिएगा कि कंफर्ट में होकर ना पढ़ें, बीच बीच में पावर नैप लें। अगर आप थक रहे हैं तो रेस्ट करने के लिए सिर्फ सोएं और कोई काम नहीं करें। मतलब बहुत लिमिट कर दीजिए अपनी मूवमेंट को, अपने कमरे में मूवमेंट कर लीजिए। अभी पढ़ लिया, रेस्ट करना है, पंद्रह मिनट सो लो, पावर नैप, झपकी लेना, इस टाइप से तो सफिशिएंट है। छः घंटे की नींद मस्त है, कोई टेंशन नहीं है, कोई नहीं मरेगा छः घंटे से। छः घंटे की नींद लेंगे तो अब आठ घंटे नौ घंटे की जरूरत नहीं है। मानता हूँ सर्दी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हफ्ते भर में वेदर भी चेंज हो जाएगा। ये कुछ ऐसी बेसिक चीज़ें हैं जो हमें बहुत अनुभव के बाद ये सब चीज़ें समझ में आती हैं, क्या नहीं करना क्या करना है। यही सब स्मार्ट प्रिपरेशन है। अब खैर चलते हैं टॉपिक की ओर। पहले छः टॉपिक हैं ईवीएस में, ठीक है, और मैं तो ये मान के चल रहा हूँ कि एटलीस्ट तीस नंबर का ईवीएस आना चाहिए, ठीक है जी। और बहुत बढ़िया किस्मत रही तो चालीस का भी आ जाएगा, और चालीस का आ जाएगा तो देखिएगा खेल। चलिए, फैमिली फ्रेंड्स, ईवीएस का सबसे बड़ा टॉपिक है ये, सबसे बड़ा, सबसे इंपॉर्टेंट, बहुत कुछ इसमें आएगा। इसमें पूरा प्लांट किंगडम आएगा, नौवीं क्लास का पूरा प्लांट किंगडम, मतलब पौधों की पूरी प्रक्रिया, सेक्सुअल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वगैरह सब कुछ इसमें। फिर एनिमल किंगडम, जीवों वाला पूरे सारे किंगडम, ठीक है, हेरिडिटी, अनुवांशिकता पूरा आएगा। ब्लड का पूरा कंपोजिशन आएगा हमारे जो ह्यूमंस का, है ना, उनके जो आर एच फैक्टर्स वगैरह होते हैं, ब्लड एक्सेप्टर, डोनर्स, एवरीथिंग। इसके बाद ह्यूमन बॉडीज़ के ऊपर कुछ चीज़ें आ सकती हैं, एनवायरनमेंट के ऊपर क्वेश्चंस आएंगे। फ्रेंड्स जो हमारा है वो एनवायरनमेंट के ऊपर हो जाएगा, ठीक है, हमारे आसपास एनवायरनमेंट के वर्तमान के ज्वलंत मुद्दे जो हैं नॉर्मल से, है ना, बेसिक जो मुद्दे हैं जो हम लोग पढ़ते हैं, एनवायरनमेंट, बेसिक एनवायरनमेंट जो है, इकोसिस्टम वगैरह, ये थोड़ा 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 ये सब देखना होगा आपको। इसके बाद इसमें जो एनवायरमेंटल इश्यूज़ हैं वो देखने होंगे, जो पोल्यूशन हो गया और एसिड रेन हो गई, ये बेसिक चीज़ें हो गई। इसके बाद क्लाइमेट चेंज वाली बात इसी में इंक्लूड हो जाएगी, है ना, अदर इश्यूज़। जेंडर और चाइल्ड राइट्स के ऊपर कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं, है ना, कास्ट, जेंडर, ये सब। तो वुमेन एम्पावरमेंट ये हमारे आर्टिकल 17 हो गया, आर्टिकल 23 पॉलिटी हो गया, 24 हो गया, फिर आर्टिकल 39, 39 ए हो गया, 39 हो गया, इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं। जो वुमेन्स के लिए इंपॉर्टेंट कुछ स्कीम्स है, जैसे विशाखा गाइडलाइंस है, जेंडर बायस के ऊपर बना हुआ है, वर्किंग प्लेस पे वुमेन्स के साथ अगर एक्सप्लॉयटेशन होता है तो उसको रोकने के लिए विशाखा गाइडलाइंस आई थी, है ना, गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान के अगेंस्ट जो केस हुआ था वो, इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, है ना। महिलाओं के स्पेशल राइट्स क्या हैं। फिर जो गवर्नमेंट के पोर्टल्स पे कुछ इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज़ चल रही है, भारत सरकार की कुछ इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज़ ऐसी चल रही हैं जो कि वुमेन एम्पावरमेंट को मदद करती है, जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ या और बड़ी बड़ी कुछ ऐसी बड़ी सी स्कीम्स, ठीक है, इनका ध्यान देना है। ये आपका फैमिली फ्रेंड में कवर होगा। फ्रेंड में ना बड़ा ब्रॉडर है और फैमिली पूरी बायो है, that's all. यहाँ पे हम चलेंगे शेल्टर में। शेल्टर मतलब आवास, मतलब हैबिटेट।
देखिए, आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत तेज़ी से, बहुत वास्ट है, बहुत ज़्यादा आप लोगों से उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग भी करिए। मैं इसी तरह की उम्मीद करता हूँ। एक्चुअली जब आप पीसीएस या किसी बड़ी परीक्षा की प्रिपरेशन करते हैं ना, तो आप ये उम्मीद मान के चलते हैं कि हमें ये सब चीज़ें आती हैं, और ये मैं मान के चल रहा हूँ कि अभी तक आपने कुछ ना कुछ किया होगा। शेल्टर एक छोटा टॉपिक है, शेल्टर में हाउसेज आ जाएंगे, हिल पे, प्लेन्स में, है ना, उसमें क्या स्वरूप होते हैं, रहन सहन कैसा है, इसको बोल देंगे हम लोग ह्यूमन ज्योग्राफी का पोर्शन है ये, ठीक है। इसके बाद रहन सहन, ये हमारे रहन सहन, खान पान, ये सारी इसमें चीज़ें आ जाएंगी। क्लाइमेट चेंज यहाँ भी दिया हुआ है, यहाँ यहाँ भी यूज़ होगा। नेचुरल कैलामिटीज़, प्राकृतिक आपदाएं, भूकंप, सुनामी, ये बड़े बड़े एक्टिविटी जो हैं सारी, है ना, ये नेचुरल एक्टिविटीज़, ये जो ड्रास्टिक हैं वो साइक्लोन, है ना, कहाँ पे साइक्लोन बोला जाता है, कहाँ टॉर्नेडो बोला जाता है, कहाँ टाइफून बोला जाता है। इसके बाद बायोडिग्रेडेबल, मतलब इंपॉर्टेंट इश्यूज़ हैं, गार्बेज से रिलेटेड, गार्बेज गार्बेज डिस्पोजल, है ना, कैसे करते हैं, सीवेज डिस्पोजल कैसे करते हैं, बायोमास का कंसेप्ट क्या है, बायोडिग्रेडेबल का क्या है, उसके बाद वो चिपको मूवमेंट वगैरह है, प्रोटेक्शन ऑफ ट्रीज वगैरह क्या है ना, ये सारे ये आ जाएंगे यहाँ पे। चिपको मूवमेंट के ऊपर क्वेश्चन आएगा, है ना, कुछ क्वेश्चन तो ऐसे जो सीधे सीधे आएंगे, कोई रोकने वाला नहीं है। रूरल और अर्बन एरियाज, इनके इश्यूज, इनकी प्रॉब्लम्स, एनिमल शेल्टर, खास तौर से कौन सा जानवर कहाँ रहता है, एक सींग वाला गेंडा कहाँ मिलता है, है ना। फिर इनके शेल्टर्स में हम सारे नेचुरल नेशनल पार्क वगैरह भी करेंगे, बायोडाइवर्सिटी पार्क्स वगैरह भी करेंगे, ठीक है। डिजास्टर मैनेजमेंट, बाढ़ आ जाए तो क्या करना होता है, डिजास्टर मैनेजमेंट, ठीक है, नेचुरल कैलामिटी से रिलेटेड है। संस्थाएं N D R F, S D R F, ठीक है। फिर बिहेवियर ऑफ इंसेक्ट्स, ये जो चींटी वगैरह, चींटी काटने पे आपको खुजली क्यों होती है, ये ये मधुमक्खियों के ऊपर, मधुमक्खी पालन के ऊपर क्वेश्चन आ जाते हैं, है ना, ये सब। फिर आएगा थिंग्स we do, जो चीज़ हम करते हैं, बड़ा मस्त सा है, इजी सा है। फैब्रिक टू फाइबर एक चैप्टर एनसीईआरटी के यहाँ से आएगा, जो कपड़े उपड़े बनाना, पॉलीमर्स वगैरह, ये सब मोनोमर्स वगैरह, इसके ऊपर क्वेश्चन आ जाएंगे, है ना। फाइबर टू फैब्रिक कि तंतु से कपड़ा, है ना, बनाना, इस टाइप से कि कंसेप्ट रेशम का जो उत्पादन होता है या कपास उपास है, इससे रिलेटेड ये सारा कंसेप्ट आएगा। नेचुरल रिसोर्सेज बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल, नवीकरणीय, अनवीकरणीय, प्राकृतिक संसाधन, मानवीय संसाधन, ये सारे इसमें खींच के आएंगे। मानवीय संसाधन, प्राकृतिक संसाधन में क्या डिफरेंसेस है। फिर इसमें पूरा एग्रीकल्चर का कंसेप्ट दिया हुआ है, इसमें हमारी क्रॉप्स दी हुई हैं, इसमें हमारी सिंचाई दी हुई है, बहुत बहुत स्ट्रेट है, बहुत अच्छा है। खास तौर से इसमें ना हम एक जोग्राफिकल एस्पेक्ट्स देखेंगे सारे, ठीक। फिर हमारा आ गया ट्रैवल। ट्रैवल में बेसिकली हमारे देश की लाइफ लाइन क्या होती है, दुनिया की लाइफ लाइन क्या होती है, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन के मोड, रोड ट्रांसपोर्टेशन सबसे इंपॉर्टेंट है, रोड कौन कौन सी इंपॉर्टेंट हैं, बड़े बड़े रोड्स की भारत की जो स्कीम्स है, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना या या जो नदी जोड़ो परियोजनाएं हैं, इसके साथ साथ हमारा सड़क यातायात, वायु यातायात, हमारे सारे हार्बर्स, हमारे पोर्ट्स, चार सौ चार सौ छोटे बड़े पोर्ट्स हैं हमारे, बारह तेरह बड़े पोर्ट्स हैं हमारे, मेजर पोर्ट्स हैं, वो सबको लोकेशन पता होनी चाहिए, है ना। इसके बाद हमारे रेल जो रूट्स हैं, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है हमारा, वो हमको पता हुआ होना चाहिए। तो ये सारा कुछ जीवन रेखा इन्हीं को बोलते हैं, है ना।
ये सारा। इसके बाद मोशन के ऊपर थोड़ा पढ़ना होगा फिजिक्स का। फिजिक्स की हमें पहली यूनिट करनी होगी, है ना, वो सारी यूनिट जो सेवन इंटर, इंटरनेशनल यूनिट्स होती हैं, एसआई यूनिट्स, वो सब करनी होंगी। ग्रेविटी के ऊपर थोड़ा पढ़ना होगा, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर थोड़ा पढ़ना होगा। फिर हमको, हमें अपनी स्टेट्स की इन्फॉर्मेशन करनी होगी, है ना, स्टेट्स के ऊपर भारत के अलग अलग राज्यों की विविधता और उसकी क्वालिटीज़, उसकी लैंग्वेज, बोली, खान पान, ये सब पता करना होगा। डाइवर्सिटी ऑफ इंडिया जो है। फिर हमें मैप इंडिया का अच्छे से आना चाहिए। फिर हमें फ्यूल इसमें से थोड़ा करना होगा, ठीक है, ईंधन। फिर हमारा फूड, फूड तो मैंने बहुत अच्छे से बताया था। फूड में मतलब एवरीथिंग, न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन मतलब पहले तो खाना, खाना क्या था, न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन मतलब बैलेंस डाइट, बैलेंस डाइट पूरी पढ़ ली, protein, vitamin, mineral, carbohydrate, fat, है ना, रफेज, फाइबर्स, एवरीथिंग। उसके बाद नीचे आए जब डाइजेशन, डाइजेशन हो गया। उसके बाद डिजीज़, डिजीज़ में वेक्टर बॉर्न डिजीज़ अलग हो गई, पानी से होने वाली बीमारियां अलग हो गई, वो पानी का भी टॉपिक है। उसके बाद नॉर्मल डिजीज़ हो गई, लाइफ स्टाइल डिजीज़ हो गई, वायरस से होने वाली डिजीज़ हो गई, बैक्टीरिया से होने वाली डिजीज़ हो गई, ये सारी चीज़ें कवर हो गई। पॉल्यूशन से होने वाली डिजीज़ हो गई, सारी चीज़ें कवर हो गई। इसके बाद डिफरेंट टाइप ऑफ जो फूड है ना, अलग अलग फूड हैबिट्स के ऊपर कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं। फूड में तीन हिस्से बहुत इंपॉर्टेंट हैं, न्यूट्रिशन, डिजीज़ और उसके बाद आपका एक टॉपिक कौन सा था आपका, food chain, food chain, food web, है ना, ये तो मैंने कराया हुआ है खैर, ठीक है। फिर प्रिजर्वेशन ऑफ फूड, खान, भोजन का संरक्षण, परिरक्षण, ठीक है, यहाँ से चीज़ें कवर अप हो जाएंगी। इसके बाद आप करेंगे वाटर। वाटर भी एक अच्छा, अच्छा टॉपिक है। वाटर साइकिल, जल के बारे में बताना है, पृथ्वी पर वाटर की अवेलेबिलिटी क्या है, वो कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, कितने परसेंट क्या क्या चीज़ें हैं वो कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। हार्ड वाटर क्या होता है, सॉफ्ट वाटर क्या होता है, वाटर साइकिल क्या होती है, एसिड रेन क्या होती है, रेन का कंसेप्ट क्या है, रेन कितने टाइप की होती हैं, पूरा इवोपोरेशन, पूरा कंडेंसेशन और पूरी प्रेसिपिटेशन, ये तीनों चीज़ें हमें अच्छे से आनी चाहिए। इसके बाद सोर्स ऑफ वाटर क्या क्या है, importance of water, conservation of water, जल का संरक्षण, जल से जुड़ी हुई समस्याएं, उसके बाद जल प्रदूषण, है ना, जल को बचाने के उपाय, ठीक है। उसके बाद वाटर के कुछ phenomena, viscosity, surface surface tension, हमको ये क्लियर सब होने चाहिए, ठीक है। फिर वाटर से होने वाली कुछ डिजीजेज भी, ठीक, डन, इतना सब कुछ हो गया। ये हमारा ना इतना कंसाइज करके मैंने आपको बताया है because इसी स्पीड से आपको पढ़ना भी है, कैसे पढ़ना है देख लिया। अब मैं आप लोगों को क्या क्या कराऊंगा, पैडागोजी, जीएस करंट अफेयर और ईवीएस। और मैं दो तरीके से लेक्चर लेने की सोच रहा हूँ, आप लोगों को बताना होगा कि पैडागोजी, ईवीएस और जीएस तीनों की मिला के हम एक डेली क्लास लें या तीनों की अलग अलग क्लास लें, जैसा होगा मुझे बताइएगा। पढ़ने में लग जाइए, मस्त सिलेक्शन होगा, ठीक है, हंसते हंसते सिलेक्शन होगा। दुखी कर दीजिएगा लोगों को अपने कॉन्फिडेंस से। लोग चाहेंगे कि आपका कॉन्फिडेंस गिरे, लोग चाहेंगे कि बताएं वो कि वो सुपीरियर हैं और आप नीचे हैं। कुछ नहीं बोलना है आपको, वक्त बताएगा। Thank you, bye bye.